हे फ्रेंड्स तो Quick Review में बात करते हैं नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई thriller horror film choose or die को, जिसकी सबसे पहले कहानी की बात करें तो ये कहानी एक ऐसे गेम की है जिसमें कोई भी फंसता है तो कभी भी ज़िंदा बचकर बाहर नहीं निकलता। और अब इस सिचुएशन में कायला तो फंसती ही है और साथ ही साथ उसे जानने वाले लोग भी जिन मुसीबतों को डील करते हुए कायला अपने एक एक स्टेप को कैसे आगे बढ़ाती है, वही सारी डिटेल जानने के लिए आपको देखनी होती है ये फ़िल्म, जिसकी लेंथ ऑलमोस्ट एक घंटे बीस मिनट के आसपास की है। बाकी हाँ फ़िल्म को नेटफ्लिक्स पर हिंदी में रिलीज़ किया गया है और हाँ फ़िल्म की हिंदी डबिंग भी ठीक ठाक है, जिसे आप अपनी पूरी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो। जिसे अब मैं काफ़ी सिंपली कहूँ तो ये काफ़ी सिंपल सी फ़िल्म है जिसे आप बहुत नहीं बल्कि काफ़ी खाली समय में बैठकर देख सकते हो। लेकिन अगर इस जॉनर में किसी भी ऑडियंस ने ज़्यादा कुछ नहीं देखा है तो उनके लिए ये फ़िल्म इंटरेस्टिंग रहेगी और डेफिनेटली एक वर्थ वॉच भी, क्योंकि फ़िल्म की पेस बहुत ही ज़्यादा फास्ट चलती है, जिसमें हमें ब्रूटल किलिंग तक दिखाई जाती है, जो ज़्यादा ना देखी हुई ऑडियंस को अगेन कहूँगा इंटरेस्टिंग लग सकती है। लेकिन बात करें इस जॉनर में देखकर कई सारी फ़िल्में बैठी हुई ऑडियंस की तो उनके लिए ये फ़िल्म फ़िलहाल तो कुछ भी नया प्रेजेंट नहीं कर रही, या फिर अगर कहूँ एक अच्छे कंटेंट को इस फ़िल्म ने बर्बाद किया है तो बात बिल्कुल भी गलत नहीं होगी। जी हाँ ये काफ़ी अच्छा कंटेंट तो था, लेकिन उसकी प्रेजेंटेशन मुझे पसंद बिल्कुल भी नहीं आई है, क्योंकि इस तरीके के कंटेंट मैंने बहुत ही ज़्यादा देख रखे हैं, जिसमें मुझे ये फ़िल्म कभी जुमानजी ब्लैक मिरर तो वॉर गेम जैसी फ़िल्मों की याद दिला रही थी। लेकिन जितनी अच्छी से वो फ़िल्में और सीरीज़ अपने यूनिवर्स को एक्सप्लोर करती है अनफॉर्चुनेट choose or die उसका उल्टा करते हुए कई सारी चीज़ों का आंसर नहीं देती और साथ ही साथ कैरेक्टर तक की डेवलपमेंट ये फ़िल्म करना भूल जाती है, क्योंकि क्रिएटर्स का पूरा ध्यान फ़िल्म की फास्ट पेस पर था, जिसमें ऑडियंस को थोड़ा बहुत फील करवाने के लिए ब्रूटल किलिंग को ऐड कर कर हॉरर फैंस को थोड़ा बहुत सेटिस्फाई करने की कोशिश की गई है। इसी कारण से ये फ़िल्म मेरी नज़र में एक बहुत ही खाली समय में बैठकर वन टाइम वॉच जैसी फ़िल्म है। अदरवाइज़ मेरे हिसाब से आपको आपका समय इस फ़िल्म पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना चाहिए। बाकी मर्ज़ी आपकी है, क्योंकि मैंने मेरा पर्सनल ओपिनियन आपके सामने रखा है इस फ़िल्म से रिलेटेड, जिसे लेकर अब आपकी राय मुझे कमेंट में चाहिए, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूँ अजीज शेख, मिलूँगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.